Hello everyone, Kabir designer boutique में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आप ये कुर्ती देख रहे हो, ये कुर्ती हमने अपने Kabir designer boutique में बनाई। एक क्लाइंट आए हमारे पास, ये क्लाइंट हमारे बहुत ही फेवरेट है और इनका खुद का अपना फैब्रिक था लीलन का, और उस लीलन के फैब्रिक में से हमने ये एक डिज़ाइनर कुर्ती बनाई। इसमें जो ये नेक डिज़ाइन बना है और ये जो प्रॉपर कुर्ती बनी, आज हम आपको इसे, इस कुर्ती को बनाना सिखाएंगे और जो इसमें ये कढ़ाई की गई है ये कैसे कैसे की, तो आज इस वीडियो को आप बड़े ध्यान से देखना, आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। ये लीलन का फैब्रिक है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करिए। इसमें जो मेन डिजाइनिंग है वो आज आपको इसमें देखने के लिए मिलेगी।
देखिए फ्रेंड्स, अब मेरे जो क्राफ्ट्समैन हैं वो इसको कटिंग कर रहे हैं, तो ये हमने कैमरे में शूट किया है। और ये जो आप देख रहे हो ये वाला जो फैब्रिक है ये हमारा फ्रंट पार्ट है और फ्रंट पार्ट को हमने फोल्ड वाली तरफ से नहीं रखा है, कटिंग वाले हिस्से से रखा है, मतलब आगे से ये ओपन है, क्योंकि इसको हमें अंगरखा स्टाइल में बनाना है। जैसे कि आप इस कुर्ती को ध्यान से देखिए, ये अंगरखा स्टाइल में भी है और साथ में इसमें थोड़ी थोड़ी गैदर्स पड़ी हुई है। तो ये हमने दो हिस्सों में इसको अंगरखा स्टाइल के हिसाब से भी एक्स्ट्रा लिया है और चुन्नटों का भी मार्जिन एक्स्ट्रा लिया है। मतलब साढ़े चार से पाँच इंची हमारा अंगरखा में चला जाएगा और बाकी गैदर्स जो है वो पाँच इंची हमने एक्स्ट्रा लिया है। तो जब हम इसको गैदर्स में सेट करेंगे तो इसलिए हमने इसको पहले ही अंगरखा स्टाइल के हिसाब से चार से पाँच इंची हम एक्स्ट्रा लेते हैं, लेकिन इसमें कम से कम दस इंची एक्स्ट्रा है। अब उसके बाद हम इसमें देखिए आगे आप जो ये निशान देख रहे हो, ये बॉडी का मेजरमेंट चेक हो रहा है, बॉडी का मेजरमेंट लगाया जा रहा है। और ये हमारी जो ये चार और पाँच इंची की जो मार्जिन है उसके बाद ये निशान लग रहा है, मतलब हिप का और वेस्ट का और ब्रेस्ट साइज। अब देखिए, अब तीरे का निशान लगा के दिखाते हैं आपको। तो तीरे का निशान जो हमने लगाना है वो हम लगाएंगे, पहले ये तीरा ही देख लीजिए आप। तो तीरा हमारा यहाँ पे जितने इंची का पीछे से गला उसके हिसाब से हमने तीरा का निशान लगाया। ये देखिए साढ़े तीन इंची की ब्रोडिंग आ गई, मतलब ये पीछे से गला छोटा है, तो मैंने फुल तीरे में हमने इसको आ, फुल तीरे के हिसाब से इसका पूरा तीरा लिया है, क्योंकि जब गले छोटे होते हैं तो तीरा बहुत बड़ा लेना, मतलब पूरा तीरा लेना होता है। तो ये देख रहे हो आप, एक से डेढ़ इंची इसकी कंधी भी गिराई गई है। जब गला बहुत छोटा होता है तो उसकी कंधी भी पूरी गहरी गिर गिरती है। और फ्रंट और बैक का हिसाब निकाल के इसकी इसको निशान लगा के अब इसकी कटिंग करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले
तो अब इसको हम कट कर देंगे।
देखिए कम से कम डेढ़ इंच इसके कंधे डाउन हुई है। जब भी हम ऐसा गला छोटा होता है ना तो उसको हमेशा इतना ही डीपनेस में, मतलब इतना ही इसके कंधे डाउन करने चाहिए। हर चीज़ का लॉजिक होता है कि कब कितने बड़े गले में कितना तेरा लेना चाहिए, कितना कंधे गिराना चाहिए। तो अभी तो हमने आपको सिर्फ जो कटिंग हो रही है वो सामने हम वो सब दिखा रहे हैं और आपको पूरी कोशिश करते हैं कि आपको समझ में आ जाए। तो अब देखिए ये जो अंगरखा स्टाइल में है, अब उसका निशान लग रहा है ये ये तो यहाँ से ये पूरा प्रॉपर एक इस तरीके से कटिंग हो जाएगी और अंगरखा स्टाइल में डिज़ाइन बन जाएगा। ये देखिए ये यहाँ पे जो हमने बताया था आपको कि अंगरखा के बाद हमने जो चार से पाँच इंच एक्स्ट्रा लिया है उसमें ये गैदर सेट हो जाएंगी। सेंटर से कम से कम पाँच से छः इंची हमारा ये टोटल एक्स्ट्रा हो जाएगा और हमारा फ्रंट दोनों हिस्से आगे मतलब दोनों तरफ के एक्स्ट्रा लिए जाने हैं, तभी वो अंगरखा स्टाइल में सेट हो सकता है। तो अब ये देखिए इसमें हमने ऐसे गैदर सेट कर दी और अभी वीडियो में आप लास्ट तक बने रहना, आपको बहुत अच्छी मतलब इसमें जो धागे की कढ़ाई हो रही है ना, ये धागे की कढ़ाई कैसे की जा रही है ये आज आपको इसमें पूरा अच्छे तरीके से दिखाया जाएगा और आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा। देखिए मेरे पास एक्चुअली सिखाने का है नहीं, लेकिन मैं फिर भी कभी-कभी सोचती हूँ कि चलिए आज ये वीडियो बन रही है तो उसको हम वीडियो को शूट कर लेते हैं और आपके सामने से शेयर करते हैं ताकि आप सबको भी थोड़ा आइडिया हो सके। तो ये अब देखिए ये अंगरखा स्टाइल में और चुन्नट भी डल गई और ये सेट हो गई। और अब देखिए इसको हम इसे प्रेस के मतलब प्रेस से हम इसको पूरी फिनिशिंग दे रहे हैं। ये जो प्रेस होती है स्टीम प्रेस होती है और इससे बहुत अच्छे कपड़े सेट हो जाते हैं। इसी की वजह से हमारे कपड़ों में काफ़ी फिनिशिंग आती है। अब देखिए ये अंगरखा स्टाइल में जो आपको ये धागे की कढ़ाई देख रही है, अब इसको हम आपको पूरा दिखाएंगे बना के। तो सबसे पहले ये जो गले की शेप है, गले के शेप के हिसाब से हमने ये पेपर फॉर्म की कटिंग कर ली है। इसको पेपर फॉर्म बोलते हैं, इससे गले बहुत अच्छे बनते हैं, गले की पूरी अच्छे तरीके से फिनिशिंग हो जाती है। जिस हिसाब से हमारी डिजाइनिंग बननी है हमने उसी हिसाब से इस डिजाइनिंग को ड्रॉ किया है। पूरे कपड़े पे सेट कर लो और ये अब देखिए इसको हम डबल करके काट लेंगे। एक अंगरखा बड़ा चल जाएगा और एक अंगरखा का स्टाइल हमारा जो गले में छोटा वाला पार्ट है वो नीचे रह जाएगा। और ये पेपर फॉर्म चिपक जाती है आराम से। ये हमने इसे फोल्ड करके एक बार में कटिंग कर लेंगे। बाकी जो बड़ा चाहिए बड़ा ले लेंगे और छोटा कर जो छोटा वाला पार्ट है उसको हम छोटा कर देंगे।
देखिए काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि अगर हम देख, जिसको सिलाई आती होगी ना तो वो उसको ऐसे देखेगा तो उनको काफ़ी हद तक समझ में आ जाएगा, लेकिन जो बिगिनर्स होंगे उनको थोड़ी दिक्कत आएगी, उनको कम समझ में आएगी ये। बट ये वीडियो हमने बिगनर्स के लिए कम बनाई है, जो हमारे वीडियो को फॉलो करते हैं, जो इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं, उनके लिए ज़्यादा अच्छी फ़ायदेमंद होगी। और इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब चलिए, अब आ गई हमारी तगाई का हिसाब। तगाई का जो डिज़ाइन है वो कैसे बनाया। देखिए हम एक एंकर का धागा भी आता है जिसमें चार से पांच धागों को इकट्ठा करके और तब तगाई की जाती है, लेकिन वो कलर हमारे पास नहीं था अवेलेबल, तो इसलिए हमने चार से पांच रील ली और चार से पांच रील को देखियो इस तरीके से ऊपर हमने डब्बे में ऐसे सेट करी और जिस तरीके से जुग्गी मशीन में पूरा धागे को सेट करते हैं उसी तरीके से वो मतलब चारों रील ली और हमने बॉबिन के अंदर सेट कर दी। ये बॉबिन के अंदर भर दी और अब ये देखिए ये ऐसे लगाया। तो ये हमने आपको दिखाने के लिए बड़े अच्छे तरीके से बनाई है ताकि आपको समझ में आ जाए। तो ये बॉबिन में भर गई। अब उसके बाद जो ये चार धागे थे इनमें से अब एक सिंगल धागा लिया और जुग्गी मशीन में ऊपर की तरफ जहाँ जहाँ जैसे जैसे सुई में धागा डालते हैं उस तरीके से लगाया और इसको हमने सुई के अंदर भी डाल दिया। और अब हम आपको धागे की तगाई दिखाते हैं कि धागे से कैसे डिज़ाइन बनाया जाता है। तो वीडियो को यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि औरों को भी ऐसी तगाई का आइडिया हो सके, धागा चला दे। अब ये देखिए, अब हम नीचे से मोटा धागा आ रहा है और ऊपर सिंगल एक धागा आ रहा है। तो जब हम इसको भी पलट के दिखाएंगे तो आपको काफ़ी मोटी इसके अंदर तगाई नज़र आएगी। तो पहले पेपर फॉर्म को कपड़े पे चिपका लिया, प्रेस से इसकी फिनिशिंग कर ली और अब हम ये इक्वल में धागे से सिलाई कर रहे हैं। ये देखिए पलट के, ये देखिए बॉबिन में जो मोटा धागा भरा था वो हमारा ऊपर के मतलब इसमें नज़र आ रहा है और जो ऊपर की तरफ बारीक एक धागा था वो उल्टी तरफ से आ रहा है। तो इस तरीके से हम इक्वल सिलाई लगाते चले जाएंगे। डिजाइनिंग काफ़ी बहुत ही सुंदर लगती है। प्लेन फैब्रिक में तो ये बहुत ही अच्छी लगती है। ये डिजाइनिंग मैंने खुद अपने तरीके से निकाली थी कि आपका इस फैब्रिक पे, इस फैब्रिक से हम ये वाली कुर्ती बनाएंगे और ये बहुत ही अच्छी लगेगी। तो मैंने अपने क्राफ्ट्समैन को समझाया कि इसमें इस तरह बीज कलर का एक धागा लेके और तब ये डिजाइनिंग बनानी है। एंकर का धागा होता तो हम एंकर का धागा भी भर लेते हैं, अदरवाइज़ यदि हमारे पास एंकर का धागा नहीं है तो हम चार से पाँच रील लो और धागे को एक बार में इकट्ठा करो और उसको तगाई कर दो। तो ये आज आपको एक ऐसा आइडिया मिला है कि जब हमारे पास एंकर का धागा नहीं होगा तो हम रील से ही उस एंकर के धागे को बनाएंगे और अपनी तगाई कर देंगे। तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको जो ये आइडिया दिया हमने ये कैसा लगा।
और यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये वाली वीडियो भी या इस तरह का आइडिया और भी जो सीखने वाले हैं उनको भी देखने को मिले। और प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए, ध्यान से देखिए। ये देखिए बन गई, पूरी तगाई हो गई। अब दूसरा वाला जो पार्ट है उसमें भी हम ऐसे ही तगाई करेंगे, आ, मतलब एक पार्ट दूसरा है। बाकी स्लीव्स में भी हम यही डिजाइनिंग बनाने वाले, मतलब बॉर्डर बनाने वाले थे। तो मैंने अपने क्राफ्ट्समैन को समझाया था कि हम अपनी स्लीव्स में भी ऐसे ही तगाई देंगे। तो अब ये देखिए, अब ये वाला पैच सेट हो रहा है। तो पैच सेट करने के लिए जो अंदर वाला अंदर वाला हिस्सा है उसको हम अंगरखा स्टाइल के हिसाब से ऐसे जोड़ रहे हैं। तो ये वाला स्टाइल थोड़ा सा आप ध्यान से देखिए, जब हम अपने पैटर्न को सेट करेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से पूरा प्रॉपर तरीके से बैठ जाएगा। तो अंदर वाले हिस्से को हम फिनिशिंग देने के बाद ऐसे ऊपर की तरफ रख के और इसकी सिलाई लगा देंगे, जिस जिस शेप के हिसाब से ये पीस कटा है। इसमें नॉर्मल धागे से सिलाई की जा रही है, ब्लू कलर के धागे से, ताकि ये पक्का काम हो सके ऐसे। और अब हम इसे प्रेस के थ्रू इसको पलट देंगे। ऐसे पलट दिया और ये इसकी शेप के हिसाब से ये अंगरखा स्टाइल में सेट हो गया। अंगरखा स्टाइल में हमने ये गोली भी सेट की थी, मैंने बताया था कि इसमें छोटी-छोटी गोली भी लगा दीजिए ताकि ये बनने के बाद और भी सुंदर लगे। अब इसको यहाँ इस पैच को सेट किया जा रहा है। पहले तगाई आपने देख ही ली थी और इसमें गैदर्स भी डाली थी हमने, और अब ये सिलाई लगा रहे हैं इसमें। और ये साइड में जो अंगरखा स्टाइल में था इसको भी हमने पूरी प्रॉपर फिनिशिंग दे दी, ताकि जब हम एक दूसरे के पार्ट को एक दूसरे के अंदर फंसा के रखेंगे तो वहाँ पे उसको कच्चा नहीं दिया जाएगा, पक्का कर दिया जाएगा। इसलिए हम अपने छोर को पूरा फिनिशिंग दे दी है। कोई भी सिलाई करें, यदि हम उसको बहुत हाथ रोक के पीस बनाते हैं तो वो बहुत अच्छा बनता है। देखिए, अब मेरे पास काफ़ी टाइम से मेरा बुटीक है तो मेरे पास क्राफ्ट्समैन वगैरह हैं, तो इसलिए अब मैं इतनी स्टिचिंग वगैरह कुछ नहीं करती हूँ, कटिंग वगैरह मैं कर लेती हूँ। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने पूरा सेट कर दिया है और ये डिजाइनिंग बन गई। अब हमारे क्लाइंट का फीडबैक लेते हैं, उनको अपनी कुर्ती कैसी लगी। चलिए अब उनका हम फीडबैक लेते हैं। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये तगाई कैसी लगी और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।
मैम आपको अपना सूट कैसा लगा?
धन्यवाद।
बहुत अच्छा। पहले जैसे मैंने बोला था भाभी ने बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम करा है और इसके लिए भी बिल्कुल टेन ऑन टेन है। Thank you so much.
कितने सूट सिलवा लिया आपने अभी तक हमारे यहाँ से?
शायद अगर पूरा मिला के जाए मेरा भाभी मेरा मम्मा का और मेरी दी का तो हमने प्लस फिफ्टी सूट सिलवा लिए होंगे।
और सबकी फिटिंग?
बहुत अच्छी सबकी टेन ऑन टेन। किसी को कभी वन गो में सबकी बहुत अच्छी फिटिंग आई है किसी को दोबारा ऑल्टर कराने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी।
Thank you ma'am, thank you so much.
Thank you thank you so much I am so happy with this thank you.